हेलो दोस्तों, नमस्कार। देखिए, बात करेंगे इलाहाबाद हाई कोर्ट से जो, इलाहाबाद हाई कोर्ट से जो रिसेंटली भी भर्ती निकली हुई है। ARO की हो गई, APS हो गया, और बात करेंगे ड्राइवर के लिए भी। तो दोस्तों, एग्ज़ाम कितने होने वाले हैं और पे स्केल क्या होगा, वैकेंसी कितनी है, तीन सौ इकतालीस है, जो कि मैं अपनी पिछली वीडियो में पब्लिश कर चुका हूँ कि वैकेंसी आ चुकी है, गुड न्यूज़ सबको दे चुका हूँ। लेकिन डिटेल में यहाँ पर पूरा जान लेते हैं। तो डिटेल में जानने के लिए पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा, सारा आपको समझ में आ जाएगा। अगर अभी तक आप मेरे से नहीं जुड़े हैं तो नीचे सब्सक्राइब की आपको बटन दिख रही होगी, उसको दबा करके हमसे जुड़ जाएँ। और दोस्तों बेल आइकन को भी बगल में दबा लें, इससे कि आपको latest update मिलते रहें। ठीक है दोस्तों, चलिए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को कि आपको अप्लाई कैसे करना होगा और आपके लिए जो इसमें पे स्केल होगा, पे आउट कितना मिलने वाला है। तो देखिए देखिए यहाँ पर बात करेंगे एडिशनल जो प्राइवेट सेक्रेटरी यानी APS की बात करेंगे तो यहाँ पर तेईस पद हैं, कुल तेईस पद हैं। और इसमें जो सैलरी होगी वो यहाँ पर जो ग्रेड पे मिलने वाला है वो ग्रेड पे मिलेगा अड़तालीस सौ रुपये का। और यहाँ पर जो सैलरी होगी वो होगी सैंतालीस हज़ार छः सौ से स्टार्ट होगी, जो कि आपकी यहाँ पर सवा लाख तक चलेगी। ठीक है ना, मतलब स्टार्टिंग जो है वो सैंतालीस हज़ार से है। ठीक है, और एज लिमिट मैं बता ही चुका हूँ जो कि 21 से 35 मांगी गई है। और यहाँ पर बात करेंगे जो समीक्षा अधिकारी है यानी असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर, तो यहाँ पे दो सौ सतहत्तर पद हैं, अच्छी वैकेंसी है। और जिसमें जो आपका यहाँ पर पे बैंड मिलने वाला है वो मिलेगा नौ हज़ार से नौ हज़ार से चौंतीस हज़ार। ठीक है, और जो ग्रेड पे होगा यहाँ पर इससे कम होगा APS से, इसमें मिलना है छियालीस सौ रुपये का ग्रेड पे। ठीक है, और इसकी जो एज लिमिट है सेम होगी इक्कीस से पैंतीस। ठीक है, ग्रेजुएशन इसमें भी मांगा गया है, ग्रेजुएशन इसमें भी मांगा गया है, कंप्यूटर नॉलेज इसमें भी मांगी गई है, लेकिन इसमें टाइपिंग आपका टेस्ट होगा स्टेनो साथ में टाइपिंग टेस्ट, और यहाँ पर टाइपिंग इसमें भी होनी, लेकिन कंप्यूटर क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए। ठीक है, चलिए यहाँ पर बात करेंगे ड्राइवर के लिए, तो ड्राइवर के लिए इकतालीस पद हैं और जिसकी सैलरी ग्रेड पे जो है उन्नीस सौ है और सैलरी बावन सौ से बीस हज़ार। ठीक है, अट्ठारह से पैंतीस एज मांगी गई है। और हाई स्कूल के साथ साथ में मोटर व्हीकल का फोर फोर व्हीलर का ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, जो कि पाँच साल पुराना होना चाहिए। ठीक है, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है दोस्तों। ठीक है, चलिए यहाँ पर बात करेंगे जो S C O B C है कैंडिडेट जो यूपी से हैं। ठीक है, और ठीक है यूपी से हैं, और तो इनके लिए जो है एज का एज रिलैक्सेशन मतलब एज में छूट मिलने वाली है, कैसा क्या है रूल्स, तो रूल्स के अकॉर्डिंग इनको छूट मिलने वाली है एज में, तो ये देख लीजिएगा। ठीक है, फॉर्म भरते समय आपको छूट मिलेगी, इसमें परेशान होने की बात नहीं है। चलिए बात कर लेते हैं फ़ीस की। तो फ़ीस यहाँ कितनी लगने वाली है, देखिए APS और ARO के लिए फ़ीस जो लगेगी वो जनरल कैटेगरी वालों के लिए है सात सौ पचास रुपये, S C S T candidate जो है उनके लिए पाँच सौ रुपये लगने वाली है। ठीक है, और ड्राइवर के लिए बात करेंगे तो ड्राइवर के लिए जो जनरल ओ बी सी है कैंडिडेट उनकी पाँच सौ लगेगी, और जो एस सी एस टी है उनकी तीन सौ रुपये लगेगी। ठीक है, और बाकी नोट यहाँ पर दे रखा है, the candidate belonging to horizontal category shall have to pay fees according to their original category, ठीक है। तो ओरिजिनल कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपकी फ़ीस यहाँ पर चुकानी होगी आपको। चलिए आगे बात करेंगे यहाँ पर एग्ज़ाम मोड क्या होगा, एग्ज़ाम कैसे होगा आपका। तो APS का जो एग्ज़ाम होना है उसमें स्टेज सेकंड एग्ज़ाम में रिटर्न आपका एग्ज़ाम होगा और स्टेज सेकंड में आपका होना यहाँ पर शॉर्ट हैंड होगा, साथ में आपका computer typing test, computer knowledge test होगा यहाँ पर, ठीक है। और ARO के लिए बात करेंगे तो यहाँ पर रिटन एग्ज़ाम तो होना ही होना है स्टेज फर्स्ट में। स्टेज सेकंड में केवल आपका कंप्यूटर नॉलेज यहाँ पर कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट होगा, शॉर्ट हैंड आपका नहीं होगा। तो नॉलेज टेस्ट इसमें होना ही होना है, कंपलसरी है इन दोनों में। और लेकिन APS की बात करेंगे तो उसमें आपका शॉर्ट हैंड होना है, ठीक है, स्टेज सेकंड में। तो बहुत ही अच्छी वैकेंसी है ये, मान के चलिए जो आपका ग्रुप डी हुआ था और जूनियर असिस्टेंट और स्टेनोग्राफर की पदों की भर्ती निकली हुई थी, उसमें स्टेज फर्स्ट और सेकंड हुआ था, लेकिन उससे बेटर ही मेरे ख्याल से लग रहा है, क्योंकि इसमें आप देख रहे हैं कि एक एग्ज़ाम कराने के बाद में स्टेज सेकंड में कंप्यूटर नॉलेज मांगी गई है और कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट केवल होगा, तो ये इसमें APS में होना है, ठीक है। और ड्राइविंग के लिए बात करेंगे तो एग्ज़ाम फर्स्ट स्टेज फर्स्ट का एग्ज़ाम होना है और स्टेज सेकंड में आपका ड्राइविंग टेस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आपको वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करिएगा, क्योंकि एक अच्छी वैकेंसी है तो उन्हें भी बोलिएगा कि इस वैकेंसी को आप पूरे डिटेल से जानें और अगर वो इसके एलिजिबल हैं तो ज़रूर अप्लाई करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आपका दिन शुभ रहे। वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक करिएगा और अगर अभी तक आप मेरे से नहीं जुड़े तो नीचे रेड कलर की सब्सक्राइब की बटन को दबा करके जुड़ जाएँ। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, आपका दिन शुभ रहे।